दोस्तों, हम यहाँ पे एकत्रित हुए हैं इस बात को समझने के लिए कि इंटरव्यू क्या है, उसको कैसे दिया जाए और उसमें कैसे सफल हो सकते हैं। यहाँ यह बताना ज़रूरी है कि इंटरव्यू एक 831 जगहों के लिए है। इसके तीन गुना लोगों को बुलाया जाता है। यह एक मेजरमेंट है जिसके हिसाब से बुलाया जाता है और इंटरव्यू में 250 नंबर का होता है। और हमारी ये कोशिश रहेगी इस दौरान कि हम आपको इस प्रकार से ट्रेन कर सकें, इस प्रकार से हम आपको आगे बढ़ा सकें कि आपका सक्सेस श्योर हो। मेरा नाम आनंदलाल Banerjee है। मैं 1979 बैच का आईपीएस ऑफिसर हूँ। 1978 बैच मेरा इंडियन रेवेन्यू सर्विस का था। मैं 2014 में बतौर पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश, डीजीपी उत्तर प्रदेश होकर रिटायर हुआ हूँ। अपने सेवा काल के दौरान मैंने बहुत लोगों के इंटरव्यू लिए हैं। UPSC का दो बार इंटरव्यू दिया है। UPSC के इंटरव्यू बोर्ड पे भी रहा हूँ। इसलिए इंटरव्यू में क्या पूछा जा सकता है या किस प्रकार से किस किन कारणों से इंटरव्यू लिया जाता है या इंटरव्यू में हम लोग क्या देखते हैं, उस संबंध में आपसे बात करते हैं। सबसे पहले आप ये ध्यान में रखिएगा कि आप जब इंटरव्यू देने जाएं तो ये टेंस मत होइएगा कि आप किसके समक्ष जा रहे हैं। ये याद रखिए कि आप जिनके सामने जा रहे हैं वे आपके चाचा या पिताजी की उम्र के लोग हैं, जिनके पास की उतनी ही एजुकेशन है जो शायद आपके पास हो, परंतु उनके पास एक्सपीरियंस आपसे ज़्यादा है। एवं वहाँ कोई भी आपको फेल करने की नीयत से या ऐसे कठिन प्रश्न पूछने की नीयत से नहीं गया हुआ है ताकि आप सफल न हो। तो रिलैक्स्ड होके नॉर्मल तरीके से वहाँ जाइए और उसके बाद इंटरव्यू के संबंध में अन्य चीज़ों को अब मैं बताने की कोशिश करूँगा। जो भी बच्चा, जो भी आप लोगों में से इंटरव्यू में पहुंच गए हैं, वे एक स्तर पार कर, दो स्तर पार कर चुके हैं। पहले आपने प्रीलिम्स क्वालिफाई किया है, यानी कि आप पढ़ने लिखने में अच्छे थे, और उसके बाद आपने मेंस क्वालिफाई किया, यानी कि आपने डिस्क्रिप्टिव आंसर्स लिख के अपने ज्ञान का प्रदर्शन किया है। इसके आगे आपसे आपके सब्जेक्ट के विषय में बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा।
आमतौर पर एक इंटरव्यू करीब करीब 25 से 35 मिनट का होता है। पाँच मेंबर बैठते हैं और वे अलग अलग सर्विसेज के होते हैं एवं अलग अलग विषयों में आपसे बात कर सकते हैं। यह भी ज़रूरी है ये जानना कि ये जो पाँच मेंबर हैं, ये इनमें से एकेडमिक्स, जर्नलिस्ट्स इत्यादि भी जो कि समाज के दूसरे क्षेत्र हैं उसमें से भी आ सकते हैं एवं यह सब आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड, आप किस प्रकार के हैं, आपके विचार कैसे हैं इत्यादि को वहाँ पे आंकलन करते हैं। यहाँ यह बताना ज़रूरी है कि नॉर्मली किसी भी इंटरव्यू में यह माना जाता है कि कोई भी जो बच्चा इंटरव्यू के स्तर तक आया है वह 45% तक पा सकता है, मिनिमम 45% तक उसको दिया जाएगा। यदि यदि इससे नीचे दिया जाता है तो उसमें अवश्य अंकित कर दिया जाता है कि क्यों इससे कम दिया गया है। पैंसठ फीसदी नंबर जो है वो सबसे ज़्यादा माना जाता है, इससे ज़्यादा बहुत कम लोगों को दिया जाता है और उस समय भी अंकित कर दिया जाता है कि पैंसठ फीसदी से ज़्यादा क्यों दिया जा रहा है। तो आप ये मान के चलिए कि करीब करीब पचास या बावन फीसदी नंबर तो आपका ऑटोमेटिकली है। अब इसको बढ़ाया कैसे जाए, तो इसको बढ़ाने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, आप क्या तैयारी कर सकते हैं और इसको आप कैसे वहाँ पर इस संबंध में आप अच्छा इम्प्रेशन डाल सकते हैं, अच्छी तरह से बात कर सकते हैं। आपको ये याद होना चाहिए कि आपने अपने डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म में क्या भरा है। मैं एक उदाहरण देता हूँ। मान लीजिए उसमें ये लिखा था कि आप <clears throat> क्या पसंद करते हैं, आपकी हॉबीज़ क्या हैं। आपने उसमें लिख दिया कि हम किताब पढ़ते हैं, क्योंकि बाकी भी कोई अगल बगल वाला भी लिख रहा था हम किताब पढ़ते हैं, जबकि आप किताब पढ़ते ही नहीं हैं। और वहाँ आपसे ये पूछा गया कि आप आजकल कौन सी किताब पढ़ रहे हैं या आपने कौन सी किताब पढ़ी है या किस ऑथर की किताब पढ़ी है, तो आप फिर कुछ नहीं बोल पाएंगे, आप मजबूर हो जाएंगे ये कहने के लिए कि ये बात सही नहीं है, अथवा आप कोई ऐसी झूठ बात बोलेंगे जिसमें कि आप पकड़ जाएंगे, तो आप 45 की लेवल पे आ जाएंगे। तो 45 की लेवल से बचने के लिए आपको ये याद रखना चाहिए कि आपने अपने प्रोफॉर्मा में, फॉर्म में क्या लिखा है। आपको उसकी डिटेल्स याद होनी चाहिए। आपने जो उसमें मान लीजिए <clears throat> आ, मैं एक इंटरव्यू में गया था, एक बच्ची ने कहा था कि वो फेंसिंग करती है, ईपी फेंसिंग करती है। मुझे ईपी फेंसिंग के बारे में कुछ नहीं मालूम था, तो उससे मैंने पूरी जानकारी की। ईपी फेंसिंग ओलंपिक स्पोर्ट्स है, इंडिया में भी होता है, उस स्तर के नहीं है, मगर चूंकि उसको सब मालूम था वो बता सकी। इसी प्रकार अगर आपसे पूछा जाए कि आप कौन, मान लीजिए आपने ये लिखा हो कि आप किताब पढ़ते हैं, तो आप उस संबंध में विस्तार से बात करने के काबिल हों। नंबर दो, आपको किस बात, किन किन बातों की जानकारी होनी चाहिए। हम लोग जो भी इंटरव्यू लेते हैं वो ये कोशिश करते हैं कि एक जागृत युवा की हम युवा को भर्ती कर सकें। जागृत युवा वो होता है जो खुद ये जानता हो कि उसके आसपास क्या हो रहा है, उसके प्रदेश में क्या हो रहा है, एक मोटे तौर पे उसको सारी बातें मालूम हों। मान लीजिए <clears throat> ये युवा जो है वो मिर्ज़ापुर ज़िले का है, तो मिर्ज़ापुर में क्या बनता है, वहाँ पे बर्तनों का व्यापार होता है, वहाँ मंडी कहाँ है, या उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। माँ विंध्यवासिनी का मंदिर है, चरणादरी है, चुनार का किला है जिसमें कि वॉरेन हेस्टिंग्स कभी छः महीना चैत सिंह के चलते कैद रहे हैं। ये सारी बातें चूंकि वो मिर्ज़ापुर का रहने वाला उसको मालूम होना चाहिए। इसके अतिरिक्त उसको उत्तर प्रदेश के विषय में भी, चूंकि वो उत्तर प्रदेश का बाशिंदा है, उसको उत्तर प्रदेश के विषय में भी अच्छी जानकारी होनी चाहिए। करंट अफेयर्स की जानकारी भी होनी चाहिए कि चारों तरफ क्या हो रहा है। जैसे आज के तारीख में अगर कोई इंटरव्यू में जाएगा तो गलवान वैली अथवा मैकमोहन लाइन अथवा आ, ये जो उनसठ जो ऐप्स बैन किए गए हैं, अथवा प्रधानमंत्री गरीब आ, आ, कल्याण योजना के विषय में जो अनाज दिया जा रहा है फ्री, इसके विषय में, इन सब चीज़ों के विषय में अवश्य ही प्रश्न किया जाएगा, क्योंकि ये तात्कालिक हैं, रोज़ इनके विषय में जिक्र हो रहा है एवं रोज़ इसको डिस्कस किया जा रहा है। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, जो बाकियों को मालूम है वो आपको भी मालूम होना चाहिए। इसमें ढंग से जवाब देने के लिए ये याद रखिएगा कि ऐसी भी चीज़ें हैं जिसमें कि थोड़ा सा तर्क आ जाता है, अथवा ये देखने की कोशिश करते हैं कि आपकी लीनिंग क्या है। तो हरदम कोशिश ये करिए कि बैलेंस्ड रहिए, किसी भी चीज़ के विषय में एक्सट्रीम ओपिनियन देना उचित नहीं होगा।
आपको ये, अगर आप कोई नौकरी कर रहे हैं और आपसे ये पूछा जाए कि आप वो नौकरी छोड़ के इस नौकरी में क्यों आना चाहते हैं, तो ये मत कहिएगा कि देश सेवा के लिए आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि आप जो नौकरी कर रहे हैं वो देश सेवा नहीं है। मान लीजिए आप कहीं लेक्चरर हैं या आप कहीं पर बैंक में ऑफिसर हैं, तो ये क्या देश सेवा नहीं है और आप इसमें क्यों आ रहे हैं? मान लीजिए यहाँ पे थोड़ी सी तनख्वाह कम मिलती हो तो, तो आपको ये कहना चाहिए कि मैं आपको सही बात बतानी चाहिए कि यहाँ पे रेगुलर लाइफ होगा, यहाँ पे एक सम्मान होगा, यहाँ पे सोसाइटी हम मुझे जानेगी और मुझे सोसाइटी के लिए कुछ करने का भी मौका मिलेगा, क्योंकि मैं डायरेक्ट कांटेक्ट में रहूँगा पब्लिक के। तो इसलिए आपको एंथुसियाज्म अपने प्रीवियस जॉब के बारे में और इस जॉब के बारे में भी होना चाहिए। आपको ये मालूम होना चाहिए जो जितनी सर्विसेज हैं जिनके लिए आपने अप्लाई किया है। मान लीजिए <clears throat> केन, केन ऑफिसर, केन ऑफिसर क्या करता है, इसके बारे में आपको चार लाइन अवश्य मालूम होना चाहिए। ये भी एक सेवा का है, एक सेवा है जो कि इन सेवाओं में है। डिस्ट्रिक्ट बेसिक शिक्षा अधिकारी क्या करता है, जीएसटी का अधिकारी क्या करता है, पीसीएस और पीपीएस के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि इनके क्या फंक्शंस हैं करीब करीब, मगर बाकियों के विषय में भी आपको आइडिया होना चाहिए कि आपने जिसके लिए अप्लाई किया है आप उसके विषय में जानकारी रखते हैं। केवल सर्विस है इसलिए आपने अप्लाई कर दिया है, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। एक चीज़ और याद रखिएगा, आपको नो कहना आना चाहिए। अगर आपसे कोई प्रश्न पूछा गया, आप नहीं जानते हैं, तो स्पष्ट कह दीजिए साहब हम नहीं जानते हैं या मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। ये कोई गल-, गलती नहीं है। दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जिसको कि हर प्रश्न का उत्तर मालूम हो, जो कि हर प्रश्न आपको प्रश्न का उत्तर दे सके। तो इसलिए नो कहने में कोई आपत्ति नहीं है, एवं नो कहना बोर्ड को अच्छा लगता है कि चलिए ये कम से कम सही बात कह रहा है, मान रहा है कि नहीं जानता है। फिर वहीं पर अगर आप कोशिश करेंगे उल्टा सीधा बोलने की तो आप पकड़ आ जाएंगे पक्का, और वो आपके लिए हानिकारक होगा। तो ये जितने भी मैं कदम बता रहा हूँ ये आपको सक्सेस की ओर ले जा रहे हैं, ये आपको समझा रहे हैं कि क्या करने से क्या होगा, कौन सी जानकारी आपको होनी चाहिए, किस प्रकार से आपको अप्रोच करना चाहिए, किस प्रकार से आपको नॉर्मल रहना चाहिए इत्यादि।
उसके बाद एक कुछ मोटे मोटे प्रश्न आते हैं, उनको कैसे उत्तर देंगे। जैसे ये पूछते हैं अपने बारे में बताइए, talk about yourself. Talk about yourself तो बहुत अच्छ-, अच्छी सी चीज़ है, ये तो आपके सामने पूरा फील्ड रख दिया, जितने चाहे छक्के मारिए। आप अपने विषय में बताइए कि आपकी स्किल्स क्या हैं, आपकी क्वालिटीज़ क्या हैं, आप क्यों इस सर्विस के लिए बेहतर हैं इत्यादि। आप इसको बोलते बोलते आप काफ़ी समय बोल सकते हैं। आप बता सकते हैं आप कितना एजुकेटेड हैं, आपकी जानकारी कितनी है, आप <clears throat> के पास क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनके चलते कि सर्विस को आप, आ, सर्विस में आप बेहतर योगदान दे सकते हैं। दूसरा ये पूछते हैं कि आपने ये करियर क्यों चुना। बहुत आसान सी चीज़ है, जॉब की क्वालिटी अच्छी है, लाइफ की क्वालिटी अच्छी है, जो मैं पहले भी कह चुका हूँ। तो सही बात बताने में कोई बुराई नहीं है। आप, आप एक इंटरव्यू में मैंने एक लड़के से पूछा था, वो आ, क्या कहते हैं कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ाता था, अच्छी तनख्वाह थी वहाँ, करीब एक लाख के आसपास उसको मिलती थी। वो छोड़ के वो तहसीलदार बना था कहीं दूसरे किसी दूसरे स्टेट में, जहाँ की उसकी पैंतालीस हज़ार ही नौकरी था। तो मैंने उससे ये पूछा कि तुमने ये ऐसा क्यों किया, वहाँ पे तो तनख्वाह तुमको ज़्यादा मिलती थी। तो उसने कहा साहब देश सेवा के लिए मैं छोड़ आया हूँ। तो मैं समझ गया कि ये असली चीज़ नहीं बोल रहा, या पूरा बोर्ड इस बात को समझ गया। तो ऐसी गलती नहीं करनी है। आप जिस काम के लिए जा रहे हैं, करियर आप ये क्यों चुन रहे हैं, इतना समय आपने क्यों व्यतीत किया है, पढ़कर, इम्तिहान देकर, इंतज़ार करके, वो आपको स्पष्ट करना चाहिए। फिर ये पूछा जा सकता है कि आप अपने को इस नौकरी के लिए फिट क्यों समझते हैं। तो आप बताइए कि आपके पास वो स्किल्स हैं, आपके पास वो इंटेलिजेंस है, आपके पास वो काबिलियत है जिसके चलते कि आप इस नौकरी में बेहतर कर सकते हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि आपका पिछला पिछली नौकरी कैसी थी, या आप जो नौकरी मौजूदा कर रहे हैं, मान लीजिए बहुत सारे ऐसे होंगे जो नौकरी कर रहे हैं, हमारे सामने भी ऐसे लोग आते हैं जो कि नौकरी कर रहे हैं, केवल इम्तहान नहीं दे रहे होते हैं, तो अपने उस नौकरी के विषय में भी एंथुजियास्टिकली बोलेंगे कि नहीं साहब हम इसको कर रहे हैं, इसमें ये ये है, ये चैलेंजेस हैं, हम इसको इस तरह से मीट करते हैं इत्यादि। तो ये मोटे तौर पर हमने जो आपसे अभी बात की है, इसको हम आगे ले जाएंगे इस कॉन्वर्सेशन को। हम जब वन टू वन बैठेंगे अथवा जब हम इंटरव्यू के सेशंस करेंगे तब और भी आगे आपको इस संबंध में बताएंगे। तो अभी से मानसिक रूप से आप इन मोटे मोटी जो मैंने बातें बताई हैं इसकी तैयारी करिए, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप, आप इस आ, क्या कहते हैं अभियान में सफल होंगे। धन्यवाद।